सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं IGNOU के बारे में। अब देखिए, IGNOU university के बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं भी पता होता है, बट don't worry, इस वीडियो के अंदर मैं आपको सब चीज़ें बता दूंगा कि भाई IGNOU का एडमिशन प्रोसीजर क्या है, किस तरह से आपका एडमिशन होगा स्टेप बाय स्टेप। इसके अलावा Fees स्ट्रक्चर क्या होता है, क्या वहाँ पर प्लेसमेंट भी लगती है या फिर नहीं लगती है, क्या IGNOU में एडमिशन लेना वर्थ it होगा या फिर नहीं होगा, और सारी ही चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। ठीक है, अगर आपको वीडियो सही लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आ, मैं बोलने वाला था कि अगर आपकी IGNOU ड्रीम university है, बट हाँ, IGNOU ऐसे किसी की ड्रीम university नहीं होती है। अगर आपको IGNOU में एडमिशन लेना है तो आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगने वाली है। ठीक है, <laughs> ऑलराइट, चैनल सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो सही लगे तो। अब देखिए, IGNOU की फुल फॉर्म क्या है? IGNOU की फुल फॉर्म है Indira Gandhi National Open University, जो कि आपकी एस्टेब्लिश की गई थी 1985 के अंदर। अब एक university के पर्सपेक्टिव से 1985 जो है भाई बहुत ही ज़्यादा पुरानी university भी नहीं है और बहुत ज़्यादा नई university भी नहीं है। जो टाइम पीरियड है वो काफ़ी डिसेंट टाइम पीरियड है 1985। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो एक बहुत ही अमेजिंग फैक्ट पहले मैं आपको बताता हूँ IGNOU के बारे में, उसके बाद हम आगे प्रोसीड करते हैं कि भाई IGNOU जो है वो पूरे इंडिया की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की, आपने बिल्कुल ठीक सुना कि भाई IGNOU पूरी दुनिया की सबसे बड़ी university है, सबसे लार्जेस्ट university है इन टर्म्स ऑफ एनरोलमेंट, यानी कि जितने स्टूडेंट्स उसके अंदर पढ़ाई करते हैं उसके मामले में सबसे बड़ी university है IGNOU. पढ़ाई के मामले में अलग हो सकती है, लेकिन हाँ, स्टूडेंट्स के टर्म में तो नंबर वन university है। <laughs> अब देखिए, बिल्कुल ही सीधी भाषा में आपको बताता हूँ IGNOU क्या है। IGNOU बेसिकली आपको एक डिस्टेंस ओपन लर्निंग प्रोवाइड करती है। मान लीजिए कोई ऐसे स्टूडेंट है जो ओपन से पढ़ाई करना चाहते हैं, जो हर रोज़ कॉलेज नहीं जाना चाहते हैं, वो सीधे सीधे अपने घर बैठ करके एडमिशन ले सकते हैं। उनको एग्जाम अपना देना होता है और एग्जाम देने के बाद उनको अपने उनके पा, उनके पास अपनी जो डिग्री है वो IGNOU उनको प्रोवाइड कर देती है, तो उनको डिग्री मिल जाती है। चाहे आपको अंडर ग्रेजुएशन करनी है, पोस्ट ग्रेजुएशन करनी है, कुछ भी आपको करना है, आप घर बैठ करके अपने आराम से कर सकते हैं। बस आपको एग्जाम देना पड़ेगा, बिना एग्जाम दिए आपको बिल्कुल भी डिग्री नहीं मिलने वाली। ठीक है, तो ये सीधा सा फंडा है IGNOU का। अब देखिए, मान लीजिए अगर आप IGNOU में पढ़ाई करना चाहते हो, आप अंडर ग्रेजुएशन कर सकते हो, आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हो, आप पीजी diploma कर सकते हो, आप diploma कर सकते हो, इसके अलावा आप पीजी certificate कोर्स कर सकते हो, एडवांस certificate कोर्स कर सकते हो, सिंपल certificate कोर्स कर सकते हो, अवेयरनेस प्रोग्राम कोर्सेज होते हैं वो आप कर सकते हो, यहाँ तक कि पीएचडी आपको करनी है पीएचडी आप कर लीजिए। तो भाई दुनिया भर के जो कोर्सेज है IGNOU यहाँ पर आपको ऑफर करता है। और जब मैं IGNOU की बुलेटिन पढ़ रहा था तो बुलेटिन के अंदर यहाँ पर आपको टू प्लस कोर्सेज देखने को मिलते हैं, mostly I guess two eighty three something courses है। तो भाई दूसरी यूनिवर्सिटीज़ की अगर आप बुलेटिन देखोगे तो जितने पेजेस की बुलेटिन होती है IGNOU के सिर्फ और सिर्फ कोर्सेज उतने पेजेस के अंदर लिखे हुए हैं, सिर्फ कोर्सेज के नाम नाम लिखे हुए हैं। तो इतना ज़्यादा फर्क है। और अगर आप IGNOU की पूरी बुलेटिन पढ़ना शुरू कर दोगे तो भाई इतनी मोटी बुलेटिन है, आपको मतलब इससे बड़ी आप तीन चार किताबें पढ़ लो वो जल्दी खत्म हो जाएंगी, लेकिन बुलेटिन इतनी जल्दी खत्म नहीं होगी। <laughs> तो काफ़ी बड़ी बुलेटिन है, राइट। तो भाई 250 से भी ज़्यादा जो कोर्सेज है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँगा भाई IGNOU के सेंटर्स कहाँ कहाँ पर है, तो IGNOU का जो मेन सेंटर है वो है दिल्ली के अंदर। बाकी इसके अलावा पूरे इंडिया के अंदर अलग अलग सेंटर जो है वो IGNOU के फैले हुए हैं। आप किसी भी स्टेट के अंदर हो, आपको अपने स्टेट के अंदर आपके घर के पास ही भाई कोई ना कोई सेंटर जरूर मिल जाएगा। मतलब घर के पास तो नहीं मिल पाएगा, लेकिन आपके स्टेट के अंदर ज़रूर ज़रूर मिल जाएगा। तो IGNOU के बहुत सारे अलग अलग सेंटर्स हैं, हर मतलब हर जितने बड़े शहर है उनके अंदर आपको मिल जाएंगे, राइट।
इसके अलावा देखिए अब हम बात करते हैं IGNOU के अंदर किस किस तरह के कोर्सेज होते हैं, वो बहुत ही अलग चीज़ है, जो पहले बताया था वो अलग है। तो IGNOU के अंदर बेसिकली दो डिफरेंट तरह के कोर्सेज आप कर सकते हैं। एक होता है आपका ODL। ODL का क्या मतलब है? ODL का मतलब है ओपन distance learning, और दूसरा है आपका ऑनलाइन प्रोग्राम, जो कि अभी कोविड जब आया था उसी के बाद वो शुरू किया गया था। तो ओपन लर्निंग से आप कर सकते हो और ODL से आप कर सकते हो। दोनों में डिफरेंस क्या है? बहुत ही बेसिक डिफरेंस है, दोनों ही डिस्टेंस से होते हैं भाई, ऐसा नहीं कि आपको एक में जाना पड़ेगा एक में नहीं जाना पड़ेगा, दोनों ही डिस्टेंस से होंगे। बस जो ओपन लर्निंग है, जो, जो आपका ऑनलाइन लर्निंग है, ऑनलाइन लर्निंग का मतलब है कि आपको घर बैठ के एग्जाम देना है, अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर ही आपको असाइनमेंट भी ऑनलाइन ही सबमिट कर देने हैं, सब चीज़ें ऑनलाइन ही होंगी। लेकिन आपका जो ओपन distance learning है उसके अंदर क्या है कि भाई अगर आपको मान लीजिए असाइनमेंट वगैरह सबमिट करना है या फिर मान लीजिए आपको एग्जाम देने जाना है तो आपको एग्जाम सेंटर के अंदर जाना पड़ेगा, यहाँ पर आपका सब चीज़ें ही ऑनलाइन होंगी। तो दोनों में यही बेसिक डिफरेंस है। बाकी हाँ, IGNOU के अंदर ऐसा बोला जाता है कि भाई आप वीकली एक वीकेंड पे आप एक क्लास लगा सकते हो, लेकिन आपका मन है तो लगाओ, नहीं मन है तो मत लगाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मोस्टली स्टूडेंट्स नहीं ही लगाते हैं तो, लेकिन बोला जाता है कि एक क्लास आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन वैसे पूरी तरह से आप बोल सकते हो कि स्टूडेंट क्लासेस नहीं लगाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरह से ODL है और ऑनलाइन लर्निंग है। ऑनलाइन लर्निंग अगर आपको भाई बिल्कुल ही सेंटर पे नहीं जाना है किसी भी तरह से तो आप ऑनलाइन लर्निंग कर लीजिए, और अगर आप भाई एग्जाम देने या फिर असाइनमेंट वगैरह सबमिट करने या फिर किसी इमरजेंसी में सेंटर पे जाना चाहते हो तो आप ODL जो है वो भी आप कर सकते हो। जो आपकी ऑनलाइन लर्निंग है वो जस्ट कुछ टाइम पहले ही शुरू की गई की गई है, लगभग एक दो साल पहले ही। बाकी ODL आपका बहुत पहले से ही होता आ रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की कि भाई कौन स्टूडेंट एडमिशन ले सकते हैं और कौन नहीं ले सकते हैं। तो मान लीजिए आपको ग्रेजुएशन करनी है, तो भाई अगर आपने ट्वेल्थ पास की है तो आप ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लीजिए। अगर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन करनी है, आपने ग्रेजुएशन कहीं से भी की है, कैसे भी की है, आप पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लीजिए। आपको जो भी कोर्स करना है उससे पहले वाली जो क्लास है आपने पास की होनी चाहिए, आपका एडमिशन आराम से हो जाएगा। और यहाँ पर भाई ऐसा भी नहीं है कि भाई कोई लिमिटेड सीट्स है कि इतने बच्चे ही पढ़ाई कर सकते हैं, किसी तरह की कोई मेरिट लिस्ट आती है कि इतने बच्चे ही अप्लाई कर सकते हैं, मेरिट लिस्ट आएगी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपका मन है कि भाई मुझे तो एडमिशन लेना है तो आप एडमिशन ले सकते हो। <laughs> और यहाँ पर देखिए IGNOU के अंदर बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पर दो अलग अलग सेशंस होते हैं, एक तो जुलाई सेशन होता है, एक दूसरा आपका जनवरी सेशन होता है कि आपके एडमिशंस जनवरी के अंदर भी हो रहे होते हैं और आपके एडमिशंस जुलाई के अंदर भी हो रहे होते हैं। जनवरी वाले जो फॉर्म है वो आपके दिसंबर के अंदर आ जाते हैं, जुलाई वाले फॉर्म आपके जून के अंदर ही आ जाते हैं। तो आप दो टाइम पर एडमिशन ले सकते हैं, साल में दो बार एडमिशन ले सकते हैं। जब आपका मन करे कि हाँ आज मुझे एडमिशन लेना है, क्या पता वो सेशन शुरू हो रहा हो, आप एडमिशन उसी दिन ले लो। <laughs> ठीक है, तो इस तरह से आपका एडमिशन हो जाता है। इसके अलावा अब आप सोच रहे हो कि यार मैं सब बता ही क्यों रहा हूँ, अगर इतना ईजी है सब कुछ है तो मैं बता क्यों रहा हूँ। तो अभी मैं लास्ट में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि किन स्टूडेंट्स को एडमिशन लेना चाहिए और किन को नहीं लेना चाहिए, वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए एडमिशन प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, आपको उनकी वेबसाइट ओपन करनी है भाई IGNOU dot A C dot in. अगर आप उनको वेबसाइट ओपन करते हो तो वहाँ पर आपको लिंक्स मिल जाते हैं। अगर कोई भी एडमिशन स्टार्ट हो रहे होते हैं तो आपको लिंक पे क्लिक करना है, फिर आपको फॉर्म फिल कर देना है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको Fees पेमेंट कर देनी है, जो भी आपकी Fees होगी। Fees पेमेंट करती है आपकी जो एडमिशन है वो वहाँ पर हो जाता है, राइट। तो इस तरह से आपका पूरा पूरा एडमिशन हो जाता है IGNOU के अंदर। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि भाई वहाँ का फिर फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है। तो देखिए अब फ़ीस स्ट्रक्चर की जहाँ तक बात है तो मैं आपको एक पूरी स्क्रीन दिखाने वाला हूँ उनकी वेबसाइट की ही। आपको अलग अलग जो फ़ीस स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर, क्योंकि डिफरेंट मल्टीपल कोर्सेज हैं, दो सौ two eighty three something courses है, दो ढाई सौ प्लस कोर्सेज हैं। तो यहाँ पर आपको फ़ीस स्ट्रक्चर डिफरेंट देखने को मिलेगा। किसी का फ़ीस स्ट्रक्चर सिर्फ एक हज़ार रुपये है, किसी का सत्तर हज़ार रुपये भी है। तो डिफरेंट फ़ीस स्ट्रक्चर है, आप फ़ीस स्ट्रक्चर देख लीजिए। फिर उसके बाद हम लोग वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट इसके बाद आने वाला है कि क्या आपको IGNOU ज्वाइन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, और क्या आपके लिए वर्थ इट होगा या फिर नहीं होगा, वैल्यू आपको ये प्रोवाइड कर पाएगा या फिर नहीं कर पाएगा। तो पहले आप फ़ीस स्ट्रक्चर एक बार देख लीजिए।
सो, अभी मैंने यहाँ पर IGNOU की वेबसाइट ओपन की है, जिसके ऊपर मैं आपको सारा का सारा फ़ीस स्ट्रक्चर दिखाने वाला हूँ। अब जो फ़ीस स्ट्रक्चर है ये पूरी पूरी वेबसाइट ओपन करके ही दिखाया जा सकता है, बिना वेबसाइट के आपको समझाया ही नहीं जा सकता, क्योंकि यहाँ पर दुनिया भर के कोर्सेज हैं। अभी आपको फिलहाल स्क्रीन पर दिख रहा होगा मैंने कितना स्क्रॉल डाउन कर दिया है, और भाई कोर्सेज यहाँ पर इतने सारे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो अगर मैं फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करूँ तो यहाँ पर डिफरेंट कोर्सेज के डिफरेंट फ़ीस स्ट्रक्चर है। किसी कोर्स का भाई एक हज़ार रुपये फ़ीस भी है, किसी कोर्स की ग्यारह सौ रुपये फ़ीस भी है, और किसी कोर्स की आपकी चालीस हज़ार साठ हज़ार तक भी फ़ीस है। तो देखना पड़ेगा किसकी क्या फ़ीस है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले यहाँ पर पीएचडी के कोर्सेज लिखे हुए हैं, डॉक्टर ऑफ फिलोसफी है अलग अलग सब्जेक्ट्स के अंदर, एंथ्रोपोलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, या फिर आप डेवलपमेंट स्टडीज़ के अंदर करना चाहते हो, इकोनॉमिक्स के अंदर, इंग्लिश के अंदर, जो भी आप करना चाहते हो। तो अगर आप मान लीजिए पीएचडी का कोर्स कर रहे हैं तो यहाँ पर आपकी जो फीस लगने वाली है आप देख पा रहे होगे सोलह हज़ार आठ सौ रुपये फीस है, यानी कि सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड आपकी जो फीस है वो यहाँ पर लगने वाली है। अब यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज हैं, चाहे फॉरेन लैंग्वेज में कर लो या फिर आप कुछ भी करना चाहते हो, सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ मास्टर डिग्री के अंदर, तो देखिए मोस्टली स्टूडेंट्स मुझे लगता है कि अंडर ग्रेजुएशन के बाद मास्टर डिग्री के अंदर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो यहाँ से पढ़ाई ज़रूर करते हैं, क्योंकि फिर उन्हें जॉब भी करनी होती है, साथ साथ अपनी जो डिग्री है वो भी लेनी होती है। तो यहाँ पर अगर आप मास्टर डिग्री के देखेंगे तो यहाँ पर देखो, अगर आप एम इन अरेबिक कर रहे हो दस हज़ार रुपये फीस है, दस हज़ार आठ सौ है। इसके अलावा डिस्टेंस एजुकेशन आप कर रहे हो तो फिर बारह हज़ार फीस है। इसके अलावा बहुत सारे कोर्सेज है, अगर एक एक बता लूँगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। एम इन इकोनॉमिक्स का बारह हज़ार है, एम इन इंग्लिश का अगेन आप देख देख पा रहे हो तेरह हज़ार दो सौ रुपये फीस है। इसके अलावा एम इन हिस्ट्री आप कर रहे हो तो नौ हज़ार रुपये आपकी फ़ीस है। तो इस तरह से बहुत सारे कोर्सेज हैं। एम इन ज्योतिष भी है, ज्योतिष आपको करना है ज्योतिष आप कर सकते हो, राइट। इसी तरह से बहुत सारे कोर्सेज आपको फीस यहाँ पर दिख रही होगी, नौ हज़ार, नौ हज़ार, सात हज़ार, बारह हज़ार, चौदह हज़ार, ग्यारह हज़ार, पाँच हज़ार, इस तरह की फ़ीस यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। और यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये फीस भी आप देख पा रहे होगे। अगर मान लीजिए आपको करना है M A in Gandhi and peace studies तो पाँच हज़ार रुपये फीस है आपकी, राइट। तो इसी तरह के कोर्सेज जो आप अक्सर सुनते भी नहीं होंगे बाकी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, वो सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आपको M A in journalism and mass communication करना है तो आप देख सकते हो पच्चीस हज़ार रुपये फीस भी है इस कोर्स की। तो इस तरह से आपको डिफरेंट फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर देखने को मिलता है। और आप एक काम कर सकते हो भाई, आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जो भी कोर्स आपको करना है आपको फीस स्ट्रक्चर उसका दिख जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि डिपेंड करता है कौन सा कोर्स आप कर रहे हैं, उसके हिसाब से आपकी यहाँ पर फीस लगती है। अब जैसे ही मास्टर डिग्री के यहाँ पर खत्म हो जाते हैं, जैसे कि एम इन एंथ्रोपोलॉजी की छब्बीस हज़ार फीस है, इसके बाद आपके आ जाता है यहाँ पर diploma courses. मान लीजिए आप diploma कर रहे हो, diploma की फिर थोड़ी कम फीस हो जाती है हल्की सी, सात हज़ार, दस हज़ार, तीन हज़ार आठ सौ रुपये फीस भी है, फिर छः हज़ार भी है, पंद्रह हज़ार, दो हज़ार भी है किसी किसी की, राइट। अब मान लीजिए अगर आप बैचलर डिग्री के कोई कोर्सेज करना चाहते हो, जैसे बी आपको करनी है, बी कॉम आपको करनी है, तो कितनी फीस आपकी लगती है। अगर मान लीजिए आप बी इन इकोनॉमिक्स ऑनर्स कर रहे हो तो फीस आपकी कितनी है, नौ हज़ार छः सौ रुपये फीस है। बी कॉम की आठ हज़ार सौ रुपये फीस है।
राइट। तो इस तरह से आपको बैचलर डिग्री की फ़ीस यहाँ पर देखने को मिल रही है नौ हज़ार, दस हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार। इसके साथ साथ मान लीजिए अगर आप बैचलर ऑफ आर्ट्स कर रहे हो फैसिलिटी एंड सर्विस मैनेजमेंट के अंदर, तो यहाँ पर आपको फ़ीस इकतीस हज़ार पाँच सौ भी देखने को मिल रही है, काफ़ी ज़्यादा फीस भी है यहाँ पर, राइट। इसके अलावा और भी अगर आप कुछ करते हो तो फिर आठ हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार ये, ये फीस आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अगर मान लीजिए आप B B A in service management कर रहे हो तो यहाँ पर साठ हज़ार फीस भी है, सिक्सटी थाउजेंड।
सो आई होप आपको IGNOU का भी जो Fees स्ट्रक्चर है वो आपको समझ आ गया होगा कि भाई डिफरेंट कोर्सेज का डिफरेंट Fees स्ट्रक्चर है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि भाई क्या IGNOU में आपको एडमिशन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। अब आती है मुद्दे की बात, और क्या ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी होगा या फिर नहीं होगा। तो देखिए सबसे पहली चीज़ ये कि भाई अगर मान लीजिए सिचुएशंस हो सकती हैं, अगर मान लीजिए आप जॉब कर रहे हो और आपके पास पढ़ने के लिए टाइम नहीं है, आप हर रोज़ कॉलेज के अंदर नहीं जा सकते हो, तो आप डेफिनेटली IGNOU के अंदर एडमिशन ले सकते हो अगर आपको डिग्री चाहिए तो। दूसरा ऑप्शन कि भाई अगर आप पढ़ने में बिल्कुल भी आपका इंटरेस्ट है ही नहीं, बिल्कुल भी आपका स्पोर्ट्स के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, आप किसी और चीज़ के अंदर है और पढ़ने में एक परसेंट भी इंटरेस्ट नहीं है, तो आप डेफिनेटली IGNOU के अंदर एडमिशन ले सकते हो। उस सिनेरियो के अंदर भी आपके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल जो है IGNOU रहेगा। इसके अलावा मान लीजिए जैसे कि आप साइड बाय साइड कोई कोचिंग ले रहे हैं, जैसे आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो और आप सोचो कि यार साइड बाय साइड कोई डिग्री भी आ जाए तो चलो अच्छी बात है, तो यूपीएससी का प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर किसी और चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो और साथ में आपने IGNOU में भी एडमिशन ले लिया, तो उस सिनेरियो के अंदर भी बहुत ही सही रहेगा। तो कुछ इस तरह के जो सिनेरियोज है वो आप IGNOU के अंदर एडमिशन ले सकते हो, उन सिनेरियोज के अंदर वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर रहेगा। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि यार मैं तो भाई पढ़ाई करना चाहता हूँ, पढ़ाई मुझे करनी है और IGNOU में अपनी ड्रीम university बना लेता हूँ, मुझे तो IGNOU के अंदर ही पढ़ाई करनी है, तो फिर वो आपके लिए थोड़ा सही नहीं रहेगा। क्योंकि वहाँ पर भाई जिस तरह से आप रेगुलर कॉलेज के अंदर देखते हो, सोसाइटीज़ होती है, फेस्ट होते हैं, फ्रेशर पार्टी है, फेयरवेल पार्टी है, एक पूरा एक एनवायरनमेंट होता है वहाँ पर, राइट। तो वैसा जो एनवायरनमेंट है वो आपको ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला है। तो अगर आप एक कॉलेज लाइफ जीना चाहते हो तो IGNOU आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा। बट अगर आपको कॉलेज लाइफ जीनी ही नहीं है, आपको किसी और चीज़ के अंदर आप इंटरेस्टेड हो, आप जॉब कर रहे हो, आप प्रिपरेशन कर रहे हो, किसी कुछ भी कर रहे हो, उस मोमेंट पर IGNOU आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर एक ऑप्शन हो सकता है, राइट। तो उन मोमेंट में IGNOU को कंसिडर कीजिएगा। और जहाँ तक बात है भाई उस, उस डिग्री की क्या वैल्यू है क्या वैल्यू नहीं है, तो देखिए आप समझ गए कि यार इतना आसान है एडमिशन लेना। तो अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो मान लीजिए अगर आप किसी कॉर्पोरेट के अंदर जा रहे हो, आप कहीं पर जॉब लेने के लिए जा रहे हो, तो वहाँ पर मान लीजिए डिग्री तो डिग्री तो आपसे मांग ली कि भाई आपने ग्रेजुएशन की होनी चाहिए, आपने डिग्री दिखा दी, मैंने ग्रेजुएशन की है, IGNOU से की है, लेकिन जो एक इंप्रेशन पड़ेगा सामने इंटरव्यू के सामने IGNOU का, वो थोड़ा सा सही इंप्रेशन नहीं पड़ेगा, राइट। तो उस चीज़ के बारे में आपको थोड़ा सा समझना चाहिए। बाकी मान लीजिए अगर अ, अ, वैसे कोई गवर्नमेंट जॉब है या फिर कुछ और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आई हुई हैं जिसके अंदर एक डिग्री मांगी गई कि आपके पास ना पोस्ट ग्रेजुएशन की वाली डिग्री होनी चाहिए, तो अगर आपने IGNOU से कर रखी है, कहीं से कर रखी है, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो उस मोमेंट में भी IGNOU जो है काफ़ी ज़्यादा बेटर हो जाएगा। और काफ़ी लोग ऐसा भी करते हैं कि भाई जॉब कर रहे होते हैं, प्रमोशन चाहिए होता है, प्रमोशन के लिए उन्हें डिग्री भी चाहिए होती है, तो डिग्री IGNOU से कर लेते हैं और डिग्री वो दिखा देते हैं कि यार एलिजिबिलिटी तो हो ही गई है, एलिजिबिलिटी तो चाहिए थी, तो एलिजिबिलिटी के लिए डिग्री उन्होंने ले ली IGNOU से। तो इसलिए काफ़ी सारे लोग IGNOU से इस तरह भी परस्यू करते हैं और इसी वजह से IGNOU के अंदर आज के टाइम पर भाई चालीस लाख बच्चे पढ़ाई करते हैं, ठीक है। तो यही एक रीज़न है, सबसे बड़ा रीज़न।
तो आई होप IGNOU के बारे में आपको ऑलमोस्ट सारी सारी चीज़ें पता चल चुकी हैं। इसके अलावा अगर प्लेसमेंट्स की बात करूँ तो भाई ऐसा सच ऐसा सच जिसको प्लेसमेंट लेनी तो IGNOU को बिल्कुल भी टारगेट नहीं करता है, और प्लेसमेंट रिपोर्ट्स ऐसा सच ऐसी कुछ है भी नहीं IGNOU की। उनके सेंटर्स के अंदर आपको बहुत सारी एक दो दिख भी जाएंगे कि भाई इक्कीस बच्चे सेलेक्ट हो गए हैं प्लेसमेंट के अंदर, या फिर बीस बच्चे सेलेक्ट हो गए हैं, तीन लाख का पैकेज है, चार लाख का पैकेज है, पाँच पाँच छः छः लाख के पैकेज। तो प्लेसमेंट्स के बारे में ना ही बात करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा आई गेस, राइट। <laughs> तो यही सब था IGNOU के बारे में। बट जितने भी IGNOU के एस्पायरिंग स्टूडेंट्स हैं उनको आई गेस एक आइडिया लग गया होगा बहुत ही बढ़िया। तो अगर आपको वीडियो सही लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।